तीन चीज़ें भिगोकर खाने से खत्म होंगे दस रोग। वात, पित्त, कफ दोष खत्म, हर मर्ज की दवा। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको तीन ऐसी चीज़ों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही पावरफुल है, जिसके इस्तेमाल से आप भयंकर से भयंकर बीमारियों का इलाज कर सकते हो। जोड़ों में, घुटनों में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, चलने फिरने में दिक्कत हो रही है या फिर हार्ट में दिक्कत है, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ के मरीज़ हैं, खराब कोलेस्ट्रॉल की समस्या है, ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं हो रहा है तो आज मैं आपको ऐसे तीन चीज़ों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही पावरफुल है, बहुत ही स्ट्रांग औषधि है, जिसका इस्तेमाल आप इन समस्याओं में ज़रूर कीजिएगा, बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर आप इन चीज़ों का सेवन नियमित तौर पर करते हैं तो आपके जोड़ों में जो दर्द हो रहा है, हड्डियों में दर्द हो रहा है, कमर में दर्द हो रहा है, नसों से संबंधित कोई दिक्कत है, नसों में कमज़ोरी आ गई है, ब्लॉकेज हो गई है, तो ये पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि ये तीनों ही औषधियाँ बहुत ही पावरफुल है और इनके बारे में आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदय में भी बहुत ही अच्छे से बताया गया है, जिसमें से सबसे पहले जो चीज़ है वो है दोस्तों यहाँ पर Kalonji. देखिए, Kalonji जिसे कई जगह पर मंगरेला के नाम से भी जानते हैं, आपके क्षेत्र में, आपके शहर में, गाँव में किस नाम से जानते हैं आप कमेंट्स करके जरूर बता दीजिएगा ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। दोस्तों, Kalonji के बारे में कहा जाता है कि ये मौत को छोड़कर हर मर्ज की दवा है। जी हाँ, Kalonji समस्त रोगों का इलाज करती है, लेकिन इसका इस्तेमाल आपको सही तरीके से करना आना चाहिए। Kalonji हार्ट की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए अच्छी होती है, ये खराब कोलेस्ट्रॉल को रिमूव करती है, शुगर को कंट्रोल में रखती है। अगर किसी इंसान को कैंसर का खतरा भी महसूस हो रहा है ना, तो उसको भी ये ठीक कर सकती है। साथ ही ये नसों में होने वाली ब्लॉकेज को दूर करेगी, घुटनों में होने वाले दर्द व सूजन को दूर करती है। तो इसलिए Kalonji का इस्तेमाल हर किसी को करना चाहिए, किसी न किसी रूप में करना चाहिए। वीडियो के अंत में बताऊँगा कि Kalonji का और इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आपको बहुत सीमित मात्रा में करना है, क्योंकि Kalonji जो है बहुत ही पावरफुल औषधि है। अगर आप ज़्यादा मात्रा में ले लेते हैं ना, तो ये फायदे की जगह नुकसान भी पहुंचा सकती है। इसलिए ध्यान से देखिएगा, आपको मैं बताऊँगा कितनी मात्रा में रोजाना आप ले सकते हैं। इसके अलावा हम दूसरी चीज जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो है फ्लैक्सीड्स, यानी कि alsi के बीज। Alsi दोस्तों शरीर की काफी परेशानियों को दूर करने के लिए रामबाण साबित होती है। खास करके यह हार्ट से रिलेटेड बीमारी को खत्म करती है। आप alsi का सेवन करके अपने शरीर में बढ़े हुए खराब कोलेस्ट्रॉल को रिमूव कर सकते हो, गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा सकते हो। साथ ही दोस्तों ये हमारे डाइजेशन सिस्टम को बेहतर करती है। Alsi में दोस्तों फाइबर काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, तो जिनको भी कब्जे की समस्या रहती हो या फिर पेट से रिलेटेड कोई भी समस्या हो, शरीर में मोटापा बढ़ गया हो, तो alsi का इस्तेमाल जरूर आपको करना चाहिए। आप इसे रेगुलर बेसिस पर इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं होता इसे इस्तेमाल करने का। लेकिन यहाँ पर आपको मात्रा का ध्यान रखना बहुत ही आवश्यक है। कहते हैं ना, किसी भी चीज़ का अति नुकसानदायक होती है, तो उसी तरह alsi का भी सेवन करने की एक मात्रा, एक लिमिट है और सही तरीका होता है जो आयुर्वेद में बताया गया है। Alsi का अगर आप रेगुलर सेवन करते हैं ना बताए गए तरीके से, तो आपकी स्किन में भी नेचुरल ग्लो आ जाएगी, चेहरा आपका दमकेगा।
बाल झड़ने बंद हो जाएँगे, बाल काले घने होने शुरू हो जाएँगे। तो यहाँ पर दोस्तों alsi की तासीर गर्म होती है, Kalonji की भी तासीर गर्म होती है, लेकिन तरीका आपको जो बताऊँगा उस तरीके से लेना। जो लोग अगर पित्त प्रकृति के हैं, जिनके पेट में गर्मी ज़्यादा बनती है, है ना, हार्ट बर्न होता हो, सीने में जलन होती हो, तो उन लोगों को alsi का सेवन ऐसे नहीं करना चाहिए, बहुत ही सावधानी पूर्वक करना चाहिए। तरीका बताऊँगा। अगली चीज़ के बारे में जानते हैं, वो है दोस्तों methi दाना, यानी कि फेनुग्रीक सीड्स। methi दाना भी शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। methi हमारे शरीर में से वात को दूर करती है, कफ को दूर करती है, इसके अलावा शरीर में बढ़ी हुई सूजन को दूर करती है, ये खून को साफ करती है, हार्ट के ब्लॉकेज को दूर करती है, पेट से रिलेटेड सारे रोगों को दूर करती है। अगर आपके पेट में गैस बनती है, कब्ज की समस्या है, तो इन समस्याओं को भी ये दूर करती है। methi दोस्तों जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द के लिए रामबाण औषधि है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल आपको कब, कैसे, कितनी मात्रा में करना है, कि इन्हें नहीं करना है, बॉडी के नेचर के हिसाब से यानी कि वात, पित्त, कफ में कैसे करना है, सारी ही जानकारी आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक गिलास पानी लेना है और इस पानी के अंदर हमें डाल देना है आधा चम्मच alsi, आधा चम्मच Kalonji और आधा चम्मच methi का दाना। इसके बाद इसे ढककर रात भर के लिए छोड़ देना है। जब आप सुबह देखेंगे तो इस तीनों ही चीजें अच्छे से फूल जाएगी। अब ये जो मैं आपको तरीका बता रहा हूं ना सेवन करने का, इस तरीके से वात, पित्त, कफ तीनों प्रकृति के लोग ले सकते हैं। यानी रात भर भिगो देने से इन औषधियों की जो तासीर होती है वो सामान्य हो जाती है, यानी कि शरीर में ज्यादा गर्मी नहीं करेगी। लेकिन इसके साथ भी आपको कुछ सावधानी बरतनी होगी, वो मैं आगे बताऊँगा। तो आपको क्या करना है, सुबह इस पानी को छान लेना है और हल्का गुनगुना करके इस पानी को सुबह सुबह खाली पेट पी लेना है। इसके बाद जो ये तीनों चीजें बची हैं, भीगे हुए alsi, भीगे हुए, आ, methi और भीगा हुआ जो Kalonji का दाना है, इसका सेवन आपको कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। आपके शरीर में अगर पित्त बढ़ा हुआ है ना, तो भी आपको इसे ऐसे ही नहीं खाना है, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इसकी तासीर अभी भी पूरी तरह से नॉर्मल नहीं हुई है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, कुछ ऐसी औषधियां आयुर्वेद में बताई गई है जो पित्त को शांत करती है। तो आपको अभी इस गर्मी के मौसम में इसका सेवन छाछ या फिर दही के साथ करना है। आपको क्या करना है, एक गिलास बटर मिल्क लेना है, इन तीनों चीज़ों को बटर मिल्क में डालना है, या फिर आप चाहें तो इन तीनों चीज़ों को कूट कर भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, या फिर ऐसे ही ऐड कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा से स्वाद के लिए चीनी या फिर आप काला नमक डाल दीजिएगा, घोल कर इसे पी जाइएगा और इन चीज़ों को चबा चबा कर खा जाइएगा। इस तरह पित्त प्रकृति वाले आराम से ले सकते हैं। इसके अलावा आप इसे दूसरे तरीके से भी इस्तेमाल में ला सकते हैं। आप जब भी रोटी बनाने के लिए आटा गूंथते हो तो उस आटे में इन तीनों औषधियों को मिला लेना है, ऐड कर देना है और इसकी बनी रोटियों को खा लेना है। ये दूसरा तरीका हो गया। तीसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ, जिनको भी खासकर सर्दी खांसी जुकाम की समस्या रहती है, शरीर में कफ बढ़ा हुआ है, तो वे लोग क्या करें, एक चम्मच शहद के साथ इन तीनों चीज़ों को मिक्स करना है और इसे खा लेना है। इसे खाने में आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी, शहद के साथ खाओगे तो ये ज़्यादा कड़वी भी नहीं लगेगी। तो मैंने यहाँ पे जितने तरीके बताए हैं अपने हिसाब से आप किसी भी एक तरीके से इसे खा सकते हो, लेकिन सबसे ज़रूरी है इसका पानी। इसका पानी आपको सुबह सुबह खाली पेट ज़रूर पीना है, क्योंकि इन तीनों ही औषधियों का जो गुण है, इसका जो अर्क है, पानी में उतर चुका है। तो पानी पीना बहुत ही ज़रूरी है और वो भी सुबह सुबह खाली पेट। बाकी इन बीजों को आप दिन में कभी भी खा सकते हो। दोस्तों, अगर आप इस तरीके से पंद्रह दिन रोज़ाना सेवन करते हैं ना, तो आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियाँ जड़ से खत्म हो जाएगी। जैसे कि हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, बैड कोलेस्ट्रॉल है, नसों में कमजोरी है, ब्लॉकेज है, शुगर की समस्या है, या फिर आपके जोड़ों में, घुटनों में भयंकर दर्द रहता है, हड्डियों में दर्द रहता है, गठिया हो गया है, अर्थराइटिस की समस्या हो गई है, आपको थायराइड है, चाहे हाइपोथायराइड हो या फिर हाइपोथायराइड हो, शरीर में मोटापा बढ़ा हुआ है, तो इन सारी ही समस्याओं में, इन सारी ही प्रॉब्लम्स में आप इसका इस्तेमाल पंद्रह दिनों तक लगातार जरूर करके देखिएगा, आपको बहुत ही जबरदस्त फायदा देखने को मिलेगा। आप चाहें तो पंद्रह दिन के बाद भी इसका सेवन लगातार कर सकते हैं, लेकिन इसका सेवन हफ्ते में सिर्फ यानी वीक में सिर्फ दो से तीन दिन ही करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। रेगुलर नहीं लेना है। आपको शुरुआत के पंद्रह दिन लेने हैं, उसके बाद आप एक दिन छोड़कर एक दिन ले सकते हैं और इस तरीके से आप लगभग डेढ़ से दो महीने तक आराम से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह इसका सेवन आप हर मौसम में कर सकते हैं। गर्भवती महिलाएं इस रेमेडी को फॉलो ना करें। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो की जानकारी अच्छी लगी तो इसे शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। धन्यवाद।